पहले तो मैं आप सभी मीडिया कर्मी को चुनावी दौर में आप सभी का अभिनंदन और वंदन करता हूँ। और मैं कल्याणपुर पंचायत का उमेश कुमार सिंह उर्फ गुड्डू सिंह वर्तमान में जो बीडीसी पद है उसका मैं प्रत्याशी हूँ। प्रथम बार चुनाव में जो है मैं भाग लिया हूँ। उससे पहले मैं कई कार्यक्रमों में, सामाजिक कार्यक्रम में, धार्मिक कार्यक्रमों में और राजनीतिक दृष्टि से लगातार अपना समय समाज के बीच अब तक देते आ रहा हूँ और इस समय वर्तमान समय में मैं भावी बीडीसी प्रत्याशी हूँ कल्याणपुर पंचायत के भाग वन से।
मुखिया जी चुनाव की तैयारी में।
जी।
ना गलती मुखिया नहीं है बीडी।
जी। दरअसल में मैं त्रिस्तरीय पंचायत के जब बिहार में गठन हुआ उसमें सर्वप्रथम आपको बता दूँ कि 2001 से लेकर के 10 साल हमने विपक्ष का राजनीति किया और 10 साल जो वर्तमान मुखिया जी हैं श्री सजीवन शाह जी, उनके साथ में रह कर के हमने जो है उनके सहयोग से और अपने विचार को रखते हुए जो जो संभव हो सका पंचायत के अंदर चौमुखी विकास के रूप में जो है गली नली हो या पेयजल हो, उसमें हमने समाज के द्वारा जो निर्देश आया, आदेश आया कि यहाँ होना चाहिए, तो मुखिया जी से मिल करके और आपस में तालमेल बना करके, वार्डों से तालमेल बना करके और जनता के सहयोग से जो है, जो सरकार द्वारा, जो सरकार इकाई द्वारा जो हम सभी पंचायत को राशि आता गया, उसमें मुखिया जी के माध्यम से हम लोगों ने प्रयास करके थोड़ा थोड़ा जो भी विकास होना संभव हुआ उसमें हम लोग जो है बिना पद पर रहे हुए करने का प्रयास किया।
मुखिया की तैयारी में आप और किस
नहीं, मैं सामाजिक तौर पर चुनाव में हूँ, न मेरे पास कोई रुपया पैसा का बल है, न मुर्गा दारू का कोई बल है। मैं केवल अपने सामाजिक व्यक्तित्व के आधार पर, अपने अपने कर्मों के आधार पर, धर्मों के आधार पर जो है मैं जनता के बीच जा रहा हूँ और एक एक दरवाजे जा रहा हूँ, एक एक गार्जियन के यहाँ जा रहा हूँ, सभी अभिभावकों के यहाँ जा रहा हूँ, नौजवान साथियों के यहाँ जा रहा हूँ और सबसे मिलजुल करके अपनी बात को जो है हम रख रहे हैं कि आप लोग बिना पद पर रहे हुए हमने जो दस साल समाज के अंदर चलने का प्रयास किया है और यदि आप अवसर देते हैं, आप हमारा हाथ मजबूत करते हैं, तो आने वाले समय में यदि प्रखंड स्तर में पंचायत समिति का बैठक होता है, हम लोगों का बीडीसी का अध्यक्ष होते हैं प्रमुख जी और प्रखंड विकास पदाधिकारी, उनके बीच हम अपने इलाके का, अपने पंचायत का जो भी विकास का कार्य है उसके बारे में अवगत कराएंगे, बैठक में सवाल उठाएंगे और इसी सब विचारों को लेकर के हमने जो है बेरोजगारी का आलम है, समाज में रहना, उठना, बैठना, ये हमारा कल्चर है।
क्षेत्र पंचायत के चुनाव आपने लड़ा हुआ है।
जी।
दरअसल बात यहाँ रहा कि जिस तरह से
दरअसल में संभव ये हुआ कि जैसे वार्ड सदस्य हैं, मुखिया जी हैं, बीडीसी हैं, इन लोगों के बीच में हमने उठने बैठने का काम किया और कुछ अभिभावकों द्वारा या प्रखंड में हमारा आना जाना लगा रहा। दरअसल कहा जाए तो भौतिक स्थिति से स्थिति से देखा जाए तो उसमें कुछ परेशानियाँ हैं, क्योंकि गली का बनावट जो है, गांव का जो बनावट है, एक रूप में नहीं है। ये शहरीकरण से गांव नहीं है, तो कहीं गली ऊंचा है, कहीं नीचा है, पाइप बिछे हुए हैं। 190 घरों में कनेक्शन करना है, लेकिन कनेक्शन लमसम मान लीजिए कि हो भी चुका है तो पेयजल का पानी लमसम किसी वार्ड में 60 घर में जाता है, किसी में 70 घरों में जाता है, किसी में 80 घरों में जाता है।
यहाँ के मतदाताओं से कल्याणपुर की पंचायत जो भी है, कल्याणपुर की जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
जी। दरअसल में बहुत सुंदर क्वेश्चन आपने किया कि कल्याणपुर पंचायत के मतदाताओं से क्या उम्मीद आपकी है। तो सबसे पहले ये चुनाव है और उनतीस तारीख को मतदान होना है। मैं अपनी जनता से, अपने कल्याणपुर पंचायत के पंचायत के अभिभावकों से, नौजवान साथियों से, माताएं और बहनों से, सभी से अपील यही करूंगा कि साफ़ सुथरा स्वच्छ मतदान करें और जो कैंडिडेट बहुत से पदों पर हैं, मुखिया भी हैं, सरपंच भी हैं, वार्ड सदस्य हैं, बीडीसी हैं, सभी भाई हम लोग लड़े हुए हैं, लेकिन उनका कुछ न कुछ सामाजिक दायित्व देखें और मूल्यांकन करें कि हर पैमाने पर कौन सा कैंडिडेट है कि जो हमारे समाज के बीच में अपना जिम्मेवारी निभाएगा, उसके अनुरूप लगे कि नहीं ये समाज में इनकी भागीदारी अच्छा है, ये समाज के लिए कुछ कर सकेंगे, तो उनके उनतीस तारीख को जो है वो अपना मतदान अपने सारी मूल्यांकन को करते हुए उनके संस्कार, उनके बात, उनके व्यवहार, रहन सहन, सारी चीज़ों को दृष्टि में रखते हुए जो है मैं सबसे पहले अपील ये करना चाहूँगा कि बिना निस्वार्थ, बिना कुछ लिए दिए, बिना जो है मुर्गा दारू का बहुत तरह का पर, प्रश्न चल रहा है और उस सब को जो है ध्यान में न रख करके साफ सुथरा छवि के लोगों को जो है मतदान करें और समाज के कल्याण में जो आ, आगे पंक्ति में है उसको चुनें, न कि जो है जात पात का बात करें, न खान पान की बात करें, केवल उसके आचरण, व्यवहार, रहन सहन और उसके सामाजिक दायित्व पर जो है उसका चुनाव करें।
धन्यवाद।